Shehnaaz Uttarakhand में है, लेकिन फैंस अभी भी जानना चाहते हैं कि आखिर इस वक्त Shehnaaz कहाँ है और उत्तराखंड में Shehnaaz इतने दिनों से जो है तो आखिर क्या कुछ नया आने वाला है और कौन-कौन है उनके साथ, क्योंकि जिस तरह से पिक्स और वीडियोस सामने आ रहे हैं फैंस और भी ज़्यादा एक्साइटेड होते जा रहे हैं सारी चीज़ें जानने के लिए। तो बताएंगे हम आपको अपने इस वीडियो में पूरी बात, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं वीडियो, ये वही जगह है जहाँ पर Shehnaaz मड में फंस चुकी थी। Shehnaaz की गाड़ी एक्चुअली मड में फंस चुकी थी और Shehnaaz तो भाई गाड़ी फंसते ही वहां से निकल चुकी थी और मड में बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही थी, स्पा इंजॉय कर रही थी। और वहीं से गाइस बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं कि Shehnaaz के साथ वहां पर उनकी पूरी टीम मौजूद थी, राघव भी एक वीडियो में नजर आए हैं और मौसम वहां का बहुत खुशगवार है क्योंकि Shehnaaz भी लगातार वीडियोज़ और पिक्चर्स वगैरह शेयर कर रही हैं। अब हम आपको ये बता दें कि कुछ दिनों पहले इन्हीं बातों के लिए Shehnaaz को ट्रोल किया जा रहा था और Shehnaaz ने सारे ही ट्रोलर्स को एक किनारे रख के भाई करारा जवाब दे दिया है इस तरह से पिक्चर्स और वीडियोस वायरल करके। Shehnaaz का भाई यही अंदाज तो फैंस को भा जाता है। नेगेटिविटी को छोड़ो, नेगेटिविटी को इग्नोर करो और अपना फन करो, एंजॉय करो। हेटर्स अपने आप आपका एंजॉयमेंट देखकर चुप हो जाएंगे। और यहाँ पर Shehnaaz ने बहुत सारे लोगों को प्रमोट भी किया है, उन्होंने होटल्स को प्रमोट किया है। और अब जो उनकी लेटेस्ट अपडेट सामने आ रही है गाइस कि Shehnaaz ऋषिकेश में थी पहले और अब वो वहाँ से निकलकर देहरादून पहुँच चुकी हैं, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने एक सैलो का भी इनॉग्रेशन तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ एक प्रमोशन ज़रूर सैलो का किया है और उन्होंने सैलो की पूरी सर्विसेज भी इंजॉय किया है, स्पा वगैरह किया है, बहुत सैलो है वहाँ पर।
लग्जरियस।
और Shehnaaz ने जिस तरह से सारी वीडियोस वगैरह शेयर किए हैं और जिस तरह से सारे पिक्चर्स वीडियोस सामने आ रहे हैं, एक बात तो आपने भी नोटिस कर ली होगी कि Shehnaaz की पूरी टीम उनके साथ है। तो हम सोच सकते हैं कि कोई ना कोई प्रोजेक्ट हमें जल्द देखने को मिलेगा, क्योंकि टीम अगर साथ है Shehnaaz के तो ज़रूर कुछ सरप्राइज फैंस के लिए प्लान किया गया है। आपका क्या है कहना, comment में आके हमें ज़रूर बताइएगा।
video
psnd आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching guys.